नमस्कार आप देख रहे हैं Don't Be Blind India दोस्तो आपने देखा होगा कि अभी इंडिया और और औस्टेलिया का टेस्ट सेरीज मुकाबला चल रहा है इसी बीच एक ऐसी बड़ी खबर निकल कर आ रही है जिसके बारे में जानना हर किसी के लिए बेहद जरूरी है जिहां आपको बता देएं कि फाइनली रिसब पंद का गार्ड खरोचने के मामले में इस्टीप स्मित ने दी है सफाई औस्टिलिया को जश्टिस लेंगर ने किया है काउंट एंकर दोस्तों आपको बता देएं कि अभी हाले में जो इंडिया और उस्टिलिया का थर्ड टेस्ट मैच हुआ था उसमें इस्टीप स्मित की एक घटिया हरकस सामने आई थी जिहां इस्टीप स्मित ने सीडनी टेस्ट के पाचवे दिन के खेल के दौरान रिसब पंत के किरिश पर लगाए गए निसान से छेड़चाड करने के आरोप में हैरानी और निरासा जताई है उस्टेलियाई किरकेट टीम के इस दिगज बल्लेबाज की दलील है कि मैचों के दौरान ऐसा वे अकसर करते रहते हैं उन्हें निसाना बनाने की आदत है वहीं उस्टेलियाई को जस्टिस लेंगर ने भी इस मामले में एक तरह से काउंटर अटेक किया है उन्होंने स्मित पर लगाए गए आरोपो को बकवास से भरा करार दिया है तीसरे टेस्ट के आखरी दिन के खेल के दौरान ड्रिंक्स ब्रेक के समय के वीडियो फूटेज में स्मित को किरिच के पास बल्ले बाजो दौरा बनाये गए निसान से छेड़चाल करते हुए देखा गया था वीडियो फूटेज में दिख रहा था कि ड्रिंक्स ब्रेक के बाद लोटे रिसपंद दुबारा से गार्ड ले रहे थें और रिसपंद ने उस मैच में 97 रन की तेज तरार पारी खेल कर भारत के मैच जीतने की उम्मीदों को जीवन्त कर दिया था स्मिद ने न्यूस क्रॉप से कहा मैं इस तरह की पर्तिकिरिया से काफी हैरान हूँ और साथी निरास भी हूँ स्मिद ने कहा कि वे वहाँ से कुछ चीजों को समझने और अभ्यास के लिए ऐसा कर रहे थें लोशना जेलनी पड़ी थी टीम के पूर कप्तान स्मिद ने कहा कि इसने और कुछ अन्य विवादों ने भारत की सांदार बल्लेबाजी परदर्सन की चमक को प्रभावित किया तो आपको बता दे कि इस टीम समिद का फाइली बयान आया है और उनका ये कहना है कि जो कुछ भी हुआ वो अकसर करके करते रहते हैं और इसमें किसी तरह की चीटिंग नहीं है तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना सेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना धनिवाद